अलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Vivo Y21e Android में आप जो है वाइब्रेट फोर नोट्फिकिशन सेटिंग को अपना इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आन कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये वाइब्रेट फोर नोट्फिकिशन इनेबल होने के बाद ही सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकरी देने वाला हूं तो चलिए आप वेडियो का हम स्टर्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोर में सैटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सैटिंग आपको टैप करना है तो यह बटन आपको टैप करने पर blue color में on हो जाएगा यानि कि आपके setting इस तरह से enable हो जाएगी ठीक है अब यह वाइब्रेट फोन नोट्फिकिशन सेटिंग जो इनेबल होने के बाद ही setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूं देखे दोस्तो आपके mobile phone पे कभी भी notification आएगा ना तो आपका mobile phone जो vibrate करेगा notification की sound के साथ वाइब्रेट करेगा आपका phone notification आने पे ठीक है तो यह वाइब्रेट phone notification सेटिंग जो है enable करने के बाद इस तरह की से काम करेगी आपके mobile phone में अब आपको ने यह भी बता लेता हूं की कैसे आपह य इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं जब यह option निचे ही side में show जाता है तो इसे आपको select करना है इससे क्या होता है आपको mobile phone आपको directly setting में ने करा जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंटने का आपके mobile phone में